नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
आज से नहाय-खाय के साथ लोक आस्था का महापर्व छठ की शुरुआत हो चुकी है। 19 तारीख को डूबते सूर्य को अर्घ दिया जाएगा। 20 को उगते सूर्य को अर्घ देने के साथ ही चार दिन का महापर्व खत्म होगा। आज के दिन छठ व्रतियों ने सुबह सुबह नदियों में स्नान किया, नए कपड़े पहनकर सूर्य की पूजा की। इसके बाद नदी के पवित्र जल में सात्विक रूप से बनाए जाने वाले कद्दू भात का प्रसाद ग्रहण किया। छठ पर्व मुख्य रूप से भगवान भास्कर की उपासना का पर्व है। ज्योतिषाचार्य पंडित राकेश झा बताते हैं कि छठ पर्व की शुरुआत रवि योग में हो रही है, समापन ध्रुव योग में होगा। छठ महापर्व के पहले दिन नहाय खाए है। नहाय खाए के दिन भोजन में लहसुन प्याज का इस्तेमाल भी नहीं होता है। इस दिन लौकी की सब्जी, अरवा चावल, चने की दाल, आंवला की चटनी, पापड़, तिलोरी आदि बनते हैं, जिसे प्रसाद के रूप में ग्रहण किया जाता है। नहाय खाए के दिन बनाया गया खाना सबसे पहले व्रत रखने वाली महिलाओं और पुरुषों को परोसा जाता है। इसके बाद ही परिवार के अन्य लोग भोजन ग्रहण करते हैं। इस प्रसाद के सेवन का भी खास महत्व है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।